Film industry में career बनाना इतना आसान होता, तो career बनाने के लिए success और struggle की कहानिया नहीं बनती. इस industry में किसी दिन एक actor के पास बहुत काम होता है, एक set से दूसरे set भागता है, तो कभी ऐसा भी समयाता है जब महीनों तक काम नहीं. इस industry में रहते हुए, आप कमाना सीखे ना सीखे, patience और बुरी परिस्तितियों में या जब काम नहीं है या विपरित परिस्तिया है, उस टाइम शान्थ कैसे रहे और समय को कैसे काटे, ये industry ये सिखाती है. एक actress है, जो लंबे समय से industry में active थी और काफी नामी serial में उन्होंने काम किया था. पिश्वे कुछ समय से ये actress industry से गायब है, ना किसी project में नजर आई है, ना कोई music album किया है, और ना ही TV से filmों में आई है. जब देखा गया कि आखिर ये actress इन दिनों कर क्या रही है, जिया ही की जो संतोशी मा, इस तरह के serials में रतन राजपूत नजर आई थी. लेकिन पिछले कुछ समय से रतन राजपूत किसी भी project का हिस्सा ही नहीं है. हाला कि रतन राजपूत सोशल मीडिया पर काफी active रहती है, अपने इंस्टाग्राम पर वो कई सारी वीडियोस पोस्ट करती रहती है और उनी वीडियोस से पता चला कि रतन राजपूत जो है वो अब जाधा समय मुंबई में नहीं रहकर अपने गाउं में विताती है. और इस दौरान वो वो सारा काम करती है जो उनके बाकी family members करते हैं, यानि की चूले का काम करना, बरतन धोना, घर के जो भी regular work होते हैं वो करती है. साथ ही रतन राजपूत खेती बाड़ी भी कर रही है, उन्होंने अपने social media handle पर एक video share किया है, जिसमें देखा जा सकता है कि वो गाउं की दूसरी ओरतों के साथ पानी से भरे खेत में खेती बाड़ी कर रही है और उनी की तरफ दिख रही है, उनी की तरफ पहनावा उन्ह कर रही है, रतन राजपूत से जब पूछा गया कि वो यही काम क्यों कर रही है, क्या वो film industry छोड़ चुकी है, क्या वो film industry में वापस नहीं लोटेगी, तो रतन राजपूत कहती है कि इस वक्त वो यह सब काम कर रही है, और इस काम में उन्हें खुशी मिल रही है, COVID-19 के द लोगों के मीच रहकर खुश है, घर का काम, खेती बाड़ी करते हुए, वो अपने जमीन की कहानिया जो है, लोगों तक पहुचा रही है, अपने चैनल के जरिये, तो यह है कहानी, film industry की उस actress की जो एक टाइम पर, प्राइम टाइम शोस का हिस्सा थी, और अब वो अपना YouTube चैनल चलाती है, घर की नॉर्मल आम आदमी की जिन्दगी कैसी होती है, यह सब दिखाते हुए,